स्थिरीकरण यानी कि डाई एथिल ईथर की
Hello students, R C education hub Bansur द्वारा संचालित ऑनलाइन क्लासेज में आपका हार्दिक स्वागत है। डियर स्टूडेंट्स, कक्षा छह के गणित विषय में हम पढ़ रहे थे प्रश्नावली दस पॉइंट एक जो परिमाप से संबंधित थी, जिसके क्वेश्चन हम हल कर चुके हैं, पंद्रह क्वेश्चन हल कर चुके थे। आज देखते हैं हम क्वेश्चन नंबर सोलह जो है कि निम्न प्रत्येक आकृतियों का परिमाप ज्ञात कीजिए।
C H three
यहाँ पर यह चार आकृतियां दी गई हैं और इन चार आकृतियों का हमें क्या ज्ञात करना है, परिमाप ज्ञात करना है। फिर इसमें एक चीज और पूछी है कि आप उत्तर से क्या निष्कर्ष निकालते हैं कि चारों आकृतियों का जब हम परिमाप ज्ञात कर लेंगे उसके बाद जो हमें परिमाप प्राप्त होगा तो उससे हमें क्या निष्कर्ष निकल के सामने आता है, क्या परिणाम सामने निकल के आता है, वो भी हमें बताना है। तो सबसे पहले हमें क्या करना होगा, इन चारों आकृतियों का परिमाप ज्ञात करना होगा। देखिए सबसे पहले ए है। अब सबसे पहले हम आकृति की पहचान करेंगे कि ए क्या है, कौन सी आकृति है ये।
कहलाता है एथिल हाइड्रोजन
तो आप देख सकते हैं कि ए जो है, ए में चारों भुजाएं समान हैं। चारों भुजाओं, देखो चारों भुजाओं पर कितना लिखा है, पच्चीस सेंटीमीटर पच्चीस सेंटीमीटर, यानी चारों भुजाओं की लंबाई क्या है, समान है। तो ये कौन सी आकृति बन गई है, वर्ग।
यहाँ पे क्या लिया जाता है,
तो इस तरीके से हम वर्ग की भुजा क्या है, आकृति एक में वर्ग की भुजा।
ये जो एथिल हाइड्रोजन सल्फेट बना है आपका C H three C H two H S O four,
तो यहाँ पर देख सकते हैं हमारी क्वेश्चन में लिखा हुआ है वर्ग की भुजा कितनी दे रखी है, पच्चीस सेंटीमीटर। तो हम यहाँ पे क्या लिख देंगे, पच्चीस सेंटीमीटर।
कितना होता है यहाँ पर चार सौ तेरह पॉइंट कितना आपको चार सौ तेरह केल्विन से इसको
ठीक है। अब हमें क्या निकालना है, इसका परिमाप। क्वेश्चन में दिया हुआ था क्या निकालना है, सभी आकृतियों का परिमाप। तो देखिए वर्ग का परिमाप,
मिलकर एच टू एस ओ फोर हुआ, और ये क्या बन जाएगा डाई एथिल ईथर।
वर्ग का परिमाप। अब वर्ग का परिमाप ज्ञात करने के लिए क्या सूत्र होता है भाई, आपको बताया गया था क्या सूत्र होता है, चार गुणा भुजा, यानी जो भी हमारी भुजा की लंबाई, एक भुजा की लंबाई दे रखी है उसको किससे गुणा कर दो, चार से, तो क्या आ जाएगा वर्ग का परिमाप। क्यों? क्योंकि वर्ग की चारों भुजाएं क्या होती हैं, समान होती हैं।
प्रोसेस है वो कहलाता है
तो देखिए भुजा क्या है, पच्चीस सेंटीमीटर, तो चार गुणा पच्चीस सेंटीमीटर, तो चार की पच्चीस से गुणा करेंगे तो क्या आएगा, सौ सेंटीमीटर। तो इस तरीके से हमारी आकृति एक का परिमाप हमने ज्ञात कर लिया है। अब किस पर चलें, आकृति बी पर। तो बी की बात करें, अब बी को पहचान करो कि आकृति बी क्या है, आयत है, वर्ग है, क्या है। तो आप ध्यान से देखेंगे कि जो आकृति बी है उसमें आप देखेंगे कि ये भुजा तीस सेंटीमीटर और इसके सामने वाली भुजा भी तीस सेंटीमीटर है। ये भुजा बीस सेंटीमीटर है तो इसके सामने वाली भुजा भी बीस सेंटीमीटर है। कहने का मतलब आमने सामने की भुजाएं क्या हैं, समान है। तो ये कौन सी आकृति बनी, आयत। यहाँ पे हम किसकी किसकी बात करेंगे, आयत की बात करेंगे। तो देखिए यहाँ पर देखिए आयत तो हो गया, पहचान कर ली हमने आकृति की। आयत की
यानी कि लेबोरेटरी में इस विधि में जो एथेनॉल है, एथेनॉल
लंबाई कितनी दी हुई है भाई, देख सकते हैं कितनी है, तीस सेंटीमीटर। तो आयत की लंबाई कितनी हो गई, तीस सेंटीमीटर।
के रूप में यहाँ पे क्या लिया जाता है,
अब बात करें किसकी, चौड़ाई की।
एथेनॉल के रूप में लिया जाता है यहाँ पे दो आयतन।
तो चौड़ाई
जो H two S O four है वो लिया जाता है यहाँ से एक आयतन।
चौड़ाई बराबर कितनी हो गई है, बीस सेंटीमीटर।
आसवन फ्लास्क, आसवन फ्लास्क।
अब हमें क्या निकालना है, इसका भी परिमाप ज्ञात करेंगे।
चित्र के आसवन फ्लास्क में
तो परिमाप ज्ञात करेंगे तो परिमाप के लिए सूत्र लिख देंगे,
एक वॉल्यूम कंसंट्रेट H two S क्या करते हैं इसमें मिलाते हैं।
आयत का
ये जो आपका फ्लास्क है इसमें क्या करेंगे, दो वॉल्यूम तो
परिमाप। क्या सूत्र होता है आयत के परिमाप का, आपको बताया गया था बेटा।
H
सूत्र सारे याद करने हैं आपको, सूत्र बिना सूत्र अपन कोई भी क्वेश्चन हल नहीं कर पाएंगे। तो देखो आयत के परिमाप का सूत्र क्या होता है, दो गुणा लंबाई प्लस चौड़ाई, यानी लंबाई और चौड़ाई को जोड़ दीजिए और उसकी किससे गुणा कर दीजिए, दो से।
गर्म करते हैं।
तो क्या सूत्र बना, दो गुणा लंबाई प्लस चौड़ाई।
फ्लास्क में क्या बनने लग जाता है, डाई क्लियर है। इस विधि में चित्रानुसार दो आयतन
तो परिमाप ज्ञात कर देते हैं, दो गुणा लंबाई कितनी है, तीस सेंटीमीटर प्लस चौड़ाई बीस सेंटीमीटर।
को लेकर इसे धीरे धीरे बालू उष्मक पर कितने
तो यहाँ पे देखिए हल करेंगे तो दो गुणा तीस और बीस पचास सेंटीमीटर।
बालू उष्मक पर चार सौ तेरह केल्विन ताप पे गर्म किया जाता है, किसका निर्माण होने लग जाता है, डाई
तो देखो पचास दूनी कितना आ जाएगा, सौ सेंटीमीटर।
बर्फ में रखे
आयत का भी परिमाप कितना आएगा, जो आकृति बी थी सौ सेंटीमीटर। अब आप देखिए कुछ तो, कुछ तो समानता में नजर आ रही है, क्योंकि आयत वर्ग था, हमने आकृति ए थी वो वर्ग थी, उसका परिमाप भी कितना है सौ सेंटीमीटर। आयत और जो आकृति बी थी वो आयत थी, उसका परिमाप भी कितना आया है सौ सेंटीमीटर। तो इसी तरह से हम जो अगली हमारी दो आकृतियां हैं उनका परिमाप ज्ञात कर लेते हैं कि उनका परिमाप भी हमें क्या प्राप्त हो रहा है। तो बात करते हैं अब सी की।
केल्विन ताप पे गर्म किया जाता है,
अब सी भी पहचान करते हैं कि कौन सी आकृति है। तो यहाँ देख सकते हैं आप सी में भी कि देखिए ये वाली भुजा कितनी है चालीस सेंटीमीटर और इसके सामने वाली भुजा भी कितनी है चालीस सेंटीमीटर। ऐसे ही इन भुजाओं की बात करें, ये दस सेंटीमीटर है तो इसके सामने वाली भुजा है दस सेंटीमीटर है। तो कहने का मतलब क्या है, इस आकृति में भी आमने सामने की भुजाएं क्या है, समान है। तो इस आय, आ, ये कौन सी आकृति है, आयत। तो आयत के हम क्या निकालना है, परिमाप ज्ञात करना है। तो देखिए हम लंबाई और चौड़ाई लिख लेते हैं यहाँ पे। पहले आयत की
दूसरी विधि होती है औद्योगिक विधि।
लंबाई,
इस औद्योगिक विधि के अंदर क्या होता है,
तो देखिए यहां पर देख सकते हैं आयत की लंबाई कितनी है, चालीस सेंटीमीटर।
एथेनॉल जो होता है,
और चौड़ाई,
इस विधि में
तो यहां पर चौड़ाई भी देखेंगे, चौड़ाई कितनी दे रखी है यहाँ पे, दस सेंटीमीटर।
बूंद बूंद करके गिराते रहते हैं।
आयत का परिमाप ज्ञात करते हैं, सूत्र अपना वही है, आयत का परिमाप। तो परिमाप का सूत्र क्या है, दो गुणा लंबाई प्लस चौड़ाई।
विधि में ईथर बबके को सांद्र
तो लंबाई की जगह लंबाई का मान रख देंगे और चौड़ाई की जगह चौड़ाई का मान रख देंगे। तो बराबर दो गुणा लंबाई का मान कितना है, चालीस प्लस चौड़ाई का दस सेंटीमीटर।
से जैसे ही प्रवाहित किया जाएगा
दो गुणा चालीस और दस पचास सेंटीमीटर।
जो वाष्प मिश्रण है
तो यहां पर आप देखेंगे कि आयत का परिमाप जो आकृति सी थी उसका भी कितना आ रहा है, सौ सेंटीमीटर।
सांद्र सल्फ्यूरिक अम्ल में बूंद बूंद करके गिराया जाता है।
तो अभी तक आप तीन आकृतियों का परिमाप ज्ञात कर चुके हैं। अब जब बात करते हैं आकृति नंबर चार।
प्रवाहित किया जाता है।
आकृति नंबर चार आपको नजर आ रही होगी, क्या है, त्रिभुज। और त्रिभुज भी किस प्रकार का है, देखिए यहां पर त्रिभुज की दो भुजाएं आपको समान दे रखी है, ये भी तीस सेंटीमीटर और ये भी तीस सेंटीमीटर है।
जैसे ही आप चार से तेरह
और तीसरी भुजा क्या है, चालीस सेंटीमीटर। देखिए आपने पिछली क्लासों में त्रिभुजों के प्रकार पढ़े होंगे, नहीं तो आपके कक्षा छह में भी आप त्रिभुजों के प्रकार पढ़ेंगे, जिसमें आप कोणों के आधार पर तथा भुजाओं के आधार पर त्रिभुजों का वर्गीकरण करेंगे। तो यहाँ पर भी देख सकते हैं कि दो भुजाएं समान है, तो किसी भी त्रिभुज की अगर दो भुजाएं समान होती हैं तो वो कौन सा त्रिभुज होता है, समद्विबाहु त्रिभुज। समद्विबाहु त्रिभुज मतलब सम यानी समान, द्वि यानी दो और बाहु यानी भुजा। तो ऐसा त्रिभुज जिसकी दो भुजाएं समान हो क्या कहलाएगा, समद्विबाहु त्रिभुज। तो वैसे हम त्रिभुज का परिमाप निकालेंगे। तो त्रिभुज का परिमाप हम निकालते हैं तो त्रिभुज के परिमाप के लिए मैंने आपको सूत्र लिखाया था तीनों भुजाओं का योग। तो यहाँ पर हम क्या कर लेंगे, इसकी तीनों भुजाओं को आपस में जोड़ देंगे। तो देखिए त्रिभुज का
डाला जाता है, वाष्प कुंडली के अंदर मिश्रण बन जाएगा।
परिमाप,
इस मिश्रण के अंदर क्या होगा, यहाँ से
अब त्रिभुज का परिमाप का सूत्र क्या होता है?
वाष्प भाप एवं धूम अम्ल बनेगी।
तीनों
इसके नीचे से गुजारा जाएगा,
भुजाओं का
करवा दिया। फिर ऊपर से यहाँ पे क्या करते हैं, N A O H का विलयन डालते हैं, तो यहाँ से अम्ल जो धूम है, जैसे N A O H का विलयन डाला,
योग। तीनों भुजाओं का क्या कर लेंगे? योग कर लेंगे।
अम्ल धूम
तो तीनों भुजाओं का योग करेंगे तो देखिए त्रिभुज का परिमाप ज्ञात करने के लिए
लग जाता है, होने लग जाते हैं।
एक भुजा कितनी है?
यहाँ से जैसे अम्ल धूम होने लग जाते हैं तो जो शेष मिश्रण बचा हुआ है, शेष मिश्रण के अंदर क्या है, ईथर की वाष्प है, एथेनॉल वाष्प है, क्या करते हैं, प्रभाजी स्तंभ,
तीस सेंटीमीटर, दूसरी तीस और तीसरी चालीस। तीनों भुजाओं को जोड़ देंगे।
इसमें से प्रवाहित किया जाता है।
क्यों? क्योंकि देखिए हम मैंने आपको परिमाप में बताया भी था कि परिमाप क्या होता है। कोई भी बंद आकृति होती है तो उसके चारों तरफ अपन क्या लगा ले, एक पूरा चक्कर। तो किसी भी बंद आकृति के चारों तरफ पूरा एक चक्कर लगाने पर हमारे द्वारा तय की गई दूरी उस आकृति का क्या कहलाती है? परिमाप कहलाती है।
इस ईथर का जो है
तो देखिए यहां से अगर हम चलना प्रारंभ करें तो इसका एक चक्कर पूरा लगाएंगे तो देखिए ये भुजा आ गई, फिर यहां से कहां पे आएंगे इस साइड में, और फिर यहां से यहाँ पे, तो यहाँ पर वापस आ जाएंगे तो एक पूरा चक्कर लग जाएगा। तो इसलिए हमें तीनों भुजाओं को जोड़ना होगा। तो देखिए जोड़िए तीस और तीस साठ, और साठ में चालीस जोड़ा सौ, तो परिमाप कितना आ गया?
कि इस विधि में मैं वापस रिपीट कर रहा हूं,
सौ सेंटीमीटर।
इस विधि में ईथर की
तो देखिए स्टूडेंट्स, अब हमने चारों आकृतियों का परिमाप ज्ञात कर लिया है। आकृति एक का परिमाप कितना आया? सौ सेंटीमीटर, जो क्या थी?
बूंद बूंद करके गिराया
वर्ग। आकृति बी का परिमाप क्या आया? सौ सेंटीमीटर, ये क्या था? आयत।
भाप में से प्रवाहित किया जाता है।
आकृति सी का भी परिमाप कितना आया है? सौ ही सेंटीमीटर आया है, ये भी आयत थी। और आकृति डी थी जो अपनी चौथे नंबर की, उसका परिमाप भी कितना आया? सौ सेंटीमीटर। तो देखिए अपने उत्तर से क्या निष्कर्ष निकल रहा है, उत्तर से हम क्या निष्कर्ष निकाल पा रहे हैं कि प्रत्येक आकृति का परिमाप क्या है? समान। तो हम क्या लिख देंगे
N A O H का विलयन गिराया जाता है तो यहाँ से जो एसिड धूम है, अम्ल धूम है, इकट्ठा होने लग जाता है।
कि उपरोक्त सभी आकृतियों का
वाष्प मिश्रण जिसके अंदर ईथर की वाष्प है, एथेनॉल वाष्प है बचे हुए, उसको क्या करते हैं, इस प्रभाजी स्तंभ में से गुजारा जाता है। तो यहाँ से एथेनॉल और जो जल है वो संग्रहित होने लग जाता है।
परिमाप ज्ञात करने पर
ईथर का जो क्वथनांक है वो कम होने के कारण ईथर जो है वो ऊपरी भाग में यहाँ पे जमा होने लग जाता है, जो संग्राही में एकत्रित कर लिया जाता है। इस प्रकार से इसकी औद्योगिक विधि के द्वारा ईथर का निर्माण कर लिया जाता है।
यह निष्कर्ष निकलता है कि
औद्योगिक विधि प्रयोगशाला के अंदर बनता है। विलियमसन सतत ईथरीकरण के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं यहाँ से।
यह निष्कर्ष निकलता है कि प्रत्येक आकृति का
नेक्स्ट मेथड पढ़ेंगे यहाँ से अन्य विधियां।
प्रत्येक आकृति का परिमाप समान है, क्योंकि क्वेश्चन में हमसे पूछा भी गया था, देख सकते हैं क्वेश्चन में पूछा गया था कि प्रत्येक आकृति का हमें परिमाप ज्ञात करना है, और परिमाप ज्ञात करने के बाद हमसे पूछा गया कि आप उत्तर से क्या निष्कर्ष निकालते हैं। तो हमें उत्तर से क्या निष्कर्ष निकला है कि प्रत्येक आकृति का परिमाप समान है।
नेक्स्ट।
पूछ।